हेलो गाइस, राधे राधे, कैसे हो आप? आई होप आप सब ठीक होंगे। गाइस, आज मैं आपको कुछ नए तरीके से summer dress बनाना बताऊंगी, साथ में अंडरवेल भी बन जाता है। तो गाइस, यहाँ पे मैंने पाँच नंबर के कान्हा जी लिए हैं। ये ड्रेस हम चार, पाँच और छः को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है। तो कुछ इस तरह से हमें पहनाना है और इनके ऊपर हम इस तरह से घेरे को लपेट लेंगे, तो ये हमारा प्यारा सा ड्रेस भी बन जाएगा। और देखिए अंडरवेल भी बन गया। बहुत ही इजी और आसान तरीका मैंने पूरे वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बाय बताया है। कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और ज़्यादा पसंद आए हो तो मित्रों को शेयर करना। यहाँ पे मैंने चार चार स्क्वायर लिए हैं, आप जितना स्क्वायर डालना चाहते हो उतना ले सकते हैं। दोनों कलर के चार चार स्क्वायर है और दोनों को मिलाकर हम ये ड्रेस बनाएंगे। तो इसकी लंबाई चौड़ाई फोर इंचेस है, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक ग्रीन लेंगे, एक पिंक लेंगे और सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ पे टीच कर लेंगे। इसी तरह से हमें सारे स्क्वायर को टीच करके अटैच करना है। तो चलिए पहले टीच कर लेते हैं। तो सीधा भाग मैंने अंदर की तरफ रखा है और इस तरह से हमें सारे स्क्वायर में टीच कर लेना है। गाइज, मैंने और भी बहुत सारे laddu gopal जी के ड्रेस के, ज्वेलरी के, कुकिंग के, हैंडवर्क के, टीचिंग के वीडियोस बनाए। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं या तो चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी। तो इसी तरह से हम सारे स्क्वायर को टीच कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी टीच हो गई है और एक लंबी स्ट्रिप मैंने बना ली है। अब हम इस तरह से सिंगल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे टीच कर लेंगे। आप चाहो तो अस्तर डाल के भी बना सकते हैं, सिंगल फोल्ड करके भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने जितनी सिलाई की है वो सारी सिलाई अंदर चली जाएगी और हमारा ड्रेस कवर सिलाई बन जाएगा, इसलिए मैंने मोड़ कर बनाया है। तो ये हमारी लंबी स्ट्रिप बन के रेडी है। अब मैं आपको इसका नाप दिखा देती हूँ। तो इसकी लंबाई है ट्वेंटी सेवन इंचेस और चौड़ाई इसकी टू इंचेस है और इसको मैंने फोल्ड करके दिया है, इसीलिए फोर इंचेस की स्क्वायर हमने ली थी। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम इस तरह की पतली वाली लेस को टीच करके यहाँ पे अटैच करेंगे। ये एक रुपये की मीटर बाज़ार में आसानी से मटेरियल्स की दुकान पर मिल जाती है, जहाँ पे मोती, लेस, बटन, सुई धागा मिलता है, वहीं शॉप से आपको ये लेस भी मिल जाएगी। तो इसी तरह से हम दो लेयर बनाएंगे। आप चाहो तो तीन चार भी बना सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसको टीच करके अटैच कर सकते हैं। अब हम इस तरह से उंगलियों की मदद से यहाँ पे प्लेट्स लेंगे। बहुत ही इजी और आसान तरीका है बनाने का। अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया तो आपको दोबारा दूसरा कोई वीडियो देखना नहीं पड़ेगा। इतना इजी तरीका इस वीडियो में मैंने बताया है। तो चलिए पहले प्लेट्स ले लेते हैं। गाइज, मैंने बाती के भी वीडियोस बनाए हैं, कुमकुम की, हल्दी की, कपूर बाती। अगर आप वो भी देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं। ये प्लेट्स हमें laddu gopal जी के कमर के हिसाब से लेनी है। अगर समझ में ना आए तो आप बीच-बीच में इस तरह से नाप लेकर भी बना सकते हैं।
तो मैंने सारी स्ट्रिप की इस तरह से प्लेट्स ले ली है। तो यहाँ पे मैंने कमर की लंबाई साढ़े पाँच इंच रखी है। अब एक्स्ट्रा धागा कपड़ा हम ऊपर से काट लेंगे। अब हम यहाँ पे नेफा बनाएँगे। अगर आप नेफा नहीं बनाना चाहते हो तो आप कपड़े को मोड़ कर भी यहाँ पे वेलक्रो अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से हमें सिंगल फोल्ड करके टीच कर लेना है और घेरे को हमें उल्टा करना है और ये स्ट्रिप हमें यहाँ पे टीच करके अटैच कर देनी है। बहुत ही इजी और आसान तरीका है गाइस, कुछ भी नहीं करना पड़ता है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। बीच में हम ये डोरी डालेंगे। डोरी बाजार में आसानी से कम खर्च में मिल जाती है। तो इस तरह से डबल फोल्ड करके हमें टीच कर लेना है। ध्यान में रखना है कि हमें डोरी के ऊपर टीच नहीं करनी है, नहीं तो हमारी डोरी खिसकेगी नहीं। और इतना प्यारा इसका लुक आता है गाइस, आपने देखा ना, मैंने पहना कर आपको पहले से ही दिखा दिया है। तो देखिए गाइस, हमारा घेरा अटैच हो गया है। अब हम क्या करेंगे, चोली बनाएंगे। तो इसकी लंबाई है सिक्स इंच और चौड़ाई इसकी फोर इंच इस टू पॉइंट है। अब हम इस तरह से सिंगल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक टीच कर लेंगे। इधर भी हम टीच करेंगे क्योंकि कपड़े को हमें पलटाना है। यहाँ पे हम बिना अस्तर बिना बुकरम ये ड्रेस बना रहे हैं, फिर भी बहुत ही प्यारा लुक आएगा। हमारी चोली सीधी हो गई है। अब हम इनके ऊपर भी लेस अटैच करेंगे टीच करके। तो इस तरह से हमें यहाँ पे देखिए, मैंने थोड़ी जगह कपड़े की रखी है ताकि पाइपिंग जैसा ड्रेस दिखे और इसका लुक भी बहुत ही अच्छा आता है। इसी तरह से हम दूसरी साइड भी टीच करके अटैच करेंगे। ये हमारी लेस अटैच हो गई है। अब ऊपर की तरफ हम गले पे डोरी डालेंगे। बहुत ही इजी तरीका है गाइस। तो इस तरह से हमें रखना है और यहाँ पे टीच कर लेना है। यहाँ पे भी हमें डोरी के ऊपर टीच नहीं करनी है। तो देखिए गाइस, ये हमारी टीच हो गई है। एक्स्ट्रा धागा हम कट कर लेंगे। देखिए आसानी से हमारी डोरी खिसक रही है। अब नीचे की तरफ भी हम सिंगल फोल्ड करके टीच कर लेंगे। तो ये हमारी टीच हो गई है। अब हम घेरे को इनके साथ अटैच करेंगे। तो ऊपर की तरफ मैंने टू इंचेस पर मार्क किया है। अब हम घेरे का सेंटर निकालेंगे और बीच में इसको टीच करके अटैच कर देंगे। तो ये हमारा प्यारा सा ड्रेस अंडरवेल के साथ बन जाता है। गाइज अगर वीडियो पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। राधे राधे, हरे कृष्णा।